कि हमारी वर्ती को रोक क्यों जा रहा है जब सरकार मुंछ फेयर स्टी को क्यों कि रहा है इसलिए एक्वाल क बाद मेरिट लिश्ट इस्ट लिस्टन्ग सोट लिस्टिंग सोट लिस्ट है कि इस एकता जिनदाबाद है सीद्दा पास यूपी डोल सी कि इपैल सी रूपी डोल सी सरकार के बादे को सरकार के बादे को अलो स्वागत आप सभी का यूपीआ इटेंश ट्रक्टर के यूटीब प्लेटफार्म पे जैसा कि आप सभी ने जो वीडियो देखा है वह 12 जुलाई को यूपी ट्रपल सी के प्रांगण में दिये गए धर्ने की वीडियो है जो की टेक्निकल डिलाइट यूटीब चैनल से राप्त होई है यह नहों ने ये वीडियो अप्लोड कर रखी थी तो देखे मैं आप सभी को ये बताने के लिए आया था कि 12 तारिक में जो धर्ना प्रतर प्रतिकन वहां गए थे उन्होंने ये बताया है जन ग्रुप्स में कैंड़ेट्स एड हैं उन्हें भी पता होगा कि आयोग ने आस्वासन दिया है कि 28 अक्टूबर 2022 के पहले-पहले आपका जो एक्जाम है वो करा लिया जाएगा तो देखिए ऐसा अभी कहीं भी नौटिफिकेशन नहीं आया है जिसमें हम ये ऑफिसियल मान सकें ना ही कहीं ऐसी कोई बात किसी बड़े विक्ति द्वारा लिखित में दी गई है परन्तू जैसा कि अभ्यार्थियों ने बताया है कि आपका जो एक्जाम है वो maximum possibility है कि अक्टूबर के पहले करा लिये जाएगा तो उसी को देखते हुए आप अपनी तयारी को सुनश्चित करें और तयारी करते रहें साथ ही साथ जो भी अपडेट होगी आप सभी को प्रोवाइड कराई जाएगी और आप सभी तक उस सूचना को लप्त कराई जाएगा देखिए भी हाल फलाल में ऐसा कोई भी final notice नहीं है जिसमें मैं आपको यह बता सकूँ कि आपका एक्जाम आखिरकार कब होना है कोई भी अधर अपडेट अगर आती है तो आपको जरूर सुचत किया जाएगा थैंक्यू सो मच हमारी भरती को रोक्ता क्यों जा रहा है जब सरकार ने भेज़ती कंडेक्टिंग अधार्टी के पास तो हमारी तिथी को इंग्णोर क्यों किया जा रहा है इसलिए एक्जाम और चाईक्शंटी तरहां यृत्वरिदेशन सौर्टलिस्ट शायओत इसका जिनदाबाद तीऐ चिकता युपी अबुलिस और युपी ट्रो पल सी कि साओं के बादे को सौधिन का बादा कहां गया हमारी भरती को इंग्नॉर कर दिया गया अगली भरतियां आ रही है हम नहीं कह रहा है अगली वर्तियां मताओ हम तो कह रहा है भरतियां लगाओ लेकिन हमारी भरती को छोड़ो मत हमारी भरती को हमारी भरती को हमारी भरती को हमारी वर हमारी मांग पच्चिस्टो चार्व वाकेंजी पूरी करो कुरी करों पूरी करों पूरी करों एक वर्ड है ब्यूरोक्राशी नौकर साही जिसे बोलते हैं एक एक महान वेग्यानिक और महान समान सास्त्री रहें जिनका नाम सबने सुना होगा मैक्स वेबर मैक्स वेबर थे उन्होंने बताया था कि सत्ता होती एक चीज सत्ता के दो अंग है सत्ता के दो अंग है और एक जो अंग है पहला जो अंग है वो राजनीती है दूसरा जो अंग है जिसे बोलते हैं बीरोक्राशी नौकर साही जरूरी है नौकर साही सिस्टम में बदलाव लाती है इंपलीमेशन वहीं से आता है और राजनीती जरूरी है प्रजातंत्र जरूरी है वो हमारे लिए मार्दशन देते हैं और इन दोनों के पीछे जो बैक्वोन है वह प्रजातंत्र वह हम वह हम हमने बैठा लाएं उनको हमने इसलिए हम इग्नॉर क्यों सहेंगे तो CITS एकता ह हमारी तिन्न साबॉर कियो साइस सोधован कवादा साफ सोगां को χार नहीं मानना याद रखना विरोक्राँची क्या करते हैं जब जब प्रोटेस्थ होता हैS का या थिरीके से त्रिक से सोता है जांदिभाण ह eli